Welcome back guys. तो हम पढ़ रहे थे हमारे पास स्पाइनल कॉर्ड और थोड़ी वर्टिब्रास की एनाटमी, उसी को कंटिन्यू करेंगे हम इस चैप्टर में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम पढ़ेंगे सबसे पहले वर्टिब्रल कॉलम के जॉइंट्स को। वर्टिब्रल कॉलम में बहुत सारे जॉइंट्स पाए जाते हैं, तो लिखते हैं, देखते हैं। बिलो द एक्सिस हमारा जो सेकंड वर्टिब्रा उसे कहते हैं axis. The vertebra articulate with each other, ये जो तमाम वर्टिब्राज हैं अब एक दूसरे के साथ आर्टिकुलेशंस करते हैं by means of cartilaginous joints with their between their bodies and by means of synovial joints between their articular processes. हमने पीछे पढ़ लिया वर्टिब्रा की एनाटमी में बॉडी क्या होती है। जब दो बॉडीज़ हमारी वर्टिब्रास की आर्टिकुलेट करती हैं तो वहाँ पे जो जॉइंट बनता है उसको हम कार्टिलेजिनस जॉइंट कहते हैं, जिसके दरमियान में इंटरवर्टिब्रल डिस्क भी पड़ी हुई होती है। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ये दो बॉडीज़ हैं, ये बिल्कुल लेटरल व्यू है हमारे पास, ठीक है। ये दो वर्टिब्रास की बॉडीज़ हैं, इनके दरमियान में ये कार्टिलेजिनस जॉइंट बन रहा है, ठीक है। और अगर तो हमारे पास दो आर्टिकुलर प्रोसेस के दरमियान में जॉइंट बन रहा होता है, यहाँ वो इतना क्लियरली नहीं है, ठीक है, इंफीरियर आर्टिकुलर आर्टिकुलर प्रोसेस, उनके दरमियान में जो जॉइंट बनता है उस जॉइंट को हम साइनोवियल जॉइंट का नाम देते हैं, ठीक है, जो कैविटी फील्ड वाला होता है। उसके बाद हम joints between two vertebral bodies, इसको हम देखें तो हमें पता है ये सैंडविच हुआ हुआ होता है एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर दोनों वर्टिब्रास की बॉडी के दरमियान में। ये जो वर्टिब्रल डिस्क होती है फाइब्रो कार्टिलेज की होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पे क्या, the intervertebral disc are thickest in the cervical and lumbar regions. क्योंकि हमारा जो एटलस और एक्सिस के नीचे और वो भी दोनों उन वर्टिब्रास के ऊपर नेक का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है, क्योंकि बाकी जो है वो डायरेक्टली अपना जो सपोर्ट है या अपना जो वेट है वो किसी ना किसी नियर बाय स्ट्रक्चर में ट्रांसमिट कर सकते हैं, लेकिन सर्वाइकल जो रीजन के वर्टिब्रास होते हैं ना उनके ऊपर जो हेड है और स्कल का जो सारा वेट है वो कहीं भी ट्रांसमिट नहीं किया जा सकता। मतलब वो ट्रांसमिट होगा तो उनमें से गुजर के बाद में ट्रांसमिट होगा, उनके में आने से पहले वो कहीं नहीं जा सकता, वही एक रास्ता है। तो इसलिए उनका जो वर्टिब्रल डिस्क है ना हमारे पास वो काफ़ी थिक होती है ताकि वो हर तरह का वेट बियर कर लें, ऐसे शॉक एब्जॉर्बर वहाँ पे काम कर सकें, ठीक है। The thickest in the cervical lumbar और लंबर रीजन में अगेन वहाँ पे हमारा क्या, फिर अगेन वो बॉडी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी आ जाता है जहाँ वेट सबसे ज़्यादा एक्ट करता है, तो उसमें जगह में भी उसे बहुत एक्ट करना होता है। Where the movements of the vertebral column are greatest, साथ ही साथ यहाँ पे वर्टिब्रल कॉलम की मूवमेंट्स भी बहुत ज़्यादा हाई होती हैं। They serve they serve as a shock absorber when they load when the load on the vertebral column is suddenly increased. तो जैसे ही हमारा वर्टिब्रल कॉलम के ऊपर वेट इंक्रीज किया जाता है तो ये शॉक एब्जॉर्बर के तौर पे काम करते हैं वहाँ पर हमारे वर्टिब्रल कॉलम में। And is gradually unfortunately their resilience is gradually lost with advancing age. लेकिन बदकिस्मती से क्या होता है कि जिस तरीके से ये कंसेक्यूटिवली बहुत ज़्यादा यूज़ होते रहते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इनकी जो एबिलिटी है, रिजाइलेंस है, अपनी इलास्टिसिटी है, उसको ये खोना शुरू कर देते हैं। Each disc consist of a peripheral part the annulus fibrosus. अगर आपको ये पिक्चर नज़र आ रही है तो देखें, ये देखें, ये जो हमारी वर्टिब्रल डिस्क के ऊपर ना एक फाइब्रो कार्टिलेज पड़ी हुई है, इसको हम देख रहे हैं। तो अगर हम इसकी पेरिफेरल रीजन देखें ना तो यहाँ पर ये क्या होता है, एक स्ट्रक्चर है वाइट वाइट सा स्काई ब्लू, जिसको हम उन्होंने नाम दिया एनुलस फाइब्रोसस, और साथ ही साथ एक सेंट्रल पार्ट भी है जिसका नाम है न्यूक्लियस पल्पोसस। न्यूक्लियस पल्पोसस और एनुलस फाइब्रोसस ये दोनों मिलकर हमारे पास एक इंटरवर्टिब्रल डिस्क बनाते हैं।
Which is strongly attached to the vertebral bodies and the anterior and posterior longitudinal ligaments of the vertebral column. यहाँ पे हम लिगामेंट्स नीचे मैं स्ट्रक्चर में समझाऊंगी आपको तो आपको पता लग जाएंगे और कुछ उन लिगामेंट्स को भी अटैचमेंट की जगह दे रही होती है ये। अब जो न्यूक्लियस पल्पोसस है ना, ये यंग जो हमारे पास बच्चे होते हैं या हम जिन्हें कह सकते हैं, उसमें इसकी जो शेप है वो ऑलमोस्ट ओवॉइड होती है और जेलेटिनोस जेलेटिनस मटीरियल है, यानी कि थोड़ा सा जेली लाइक होता है, ठीक है। It is normally under pressure and situated slightly nearer to the posterior than to the anterior. ये हर वक्त ऑलमोस्ट हल्के मुल्के प्रेशर में होता है, क्योंकि हम लेटे भी होते हैं ना तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ प्रेशर जा रहा होता है, सही है। तो नॉर्मली इसके ऊपर हल्का फुल्का प्रेशर रहता है। और दूसरी बात ये वो करता है कि ये जो हमारे पास हमारा एनुल न्यूक्लियस पल्पोसस है, ये थोड़ा ज़्यादा जो हमारे पास है ना उसे कहते हैं पोस्टीरियर डायरेक्शन में ना ज़्यादा पड़ा हुआ होता है as compare to the anterior, क्योंकि देखिए इसका इंटीरियर वाले रीजन से कितना डिस्टेंस है और पोस्टीरियर से कितना कम है, तो ये थोड़ा सा पोस्टीरियरली पड़ा हुआ होता है। The upper and lower surfaces of the bodies of the adjacent vertebra that abut onto the disc are covered with thin plates of hyaline cartilage. Again, जो बॉडी है ना वर्टिब्रा की, वो भी डायरेक्टली इसके ऊपर नहीं पड़ी हुई थी, उसके ऊपर भी एक हाइलिन कार्टिलेज की लेयर होती है, वो इसके साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आ रही होती है। The semi fluid nature of the nucleus pulposus allows to change shape and permits own one vertebra to rock forward और बैकवर्ड होना रहता है। इसकी जो जेलेटिनस मटीरियल है ना वो या सेमी फ्लूइड नेचर है वो इस लिहाज से बड़ी इंपॉर्टेंट है कि वो क्या करती है, जैसे कोई इसके ऊपर वेट आता है ना तो ये प्रेस हो जाती है जेली की तरह अपने आप को डिस्प्लेस करती है और जो हमारा वर्टिब्रा ना एक वर्टिब्रा को दूसरे वर्टिब्रा के ऊपर बड़े आराम से मूवमेंट परफॉर्म करने के लिए स्पेस दे प्रोवाइड कर देती है, ठीक है। उसके बाद वो कहते हैं a sudden increase in the compression load on the vertebral column flattens the nucleus pulposus which is accompanied by the resilience of the surrounding annulus fibrosus. जैसे बहुत तेज़ किस्म का कंप्रेसिव किस्म का लोड आता है ना ऊपर वाली साइड से हमारे वर्टिब्रल कॉलम के ऊपर, ये जो कंप्रेसिव लोड होता है ये क्या करता है हमारे जो न्यूक्लियस पल्पोसस है इसे बहुत प्रेशर से प्रेस करता है और ये साइड्स की तरफ यूँ फैलता है। जैसे ही यूँ फैलता है तो साइड वाली तरफ हमारे पास क्या पड़ा हुआ है एनुलस फाइब्रोसिस, वो फाइब्रोकार्टिलेज का है, वो क्या करता है इसको इसके उसकी जो इलास्टिसिटी है उसकी जो रिजाइलेंस है ना वो इसको मज़ीद बहुत ज़्यादा फैलने से या बाहर निकल जाने से रोक कर रखता है। Sometimes outward thrust is too great for annulus fibrosus and it ruptures. लेकिन कभी कभी क्या होता है कि न्यूक्लियस पल्पोसस पे लगने वाली जो आउटर आउटवर्ड फोर्स होती है ना वो इतनी ज़्यादा होती है कि जो एनुलस फाइब्रोसिस है उसके जो रिजाइलेंस है वो भी काबिल कबूल नहीं रहती और वो थ्रस्ट के साथ ही डैमेज हो जाता है। Along the nucleus pulposus to herniate and protrude into the vertebral column. और सिंपली क्या होता है हमारे पास ये जो फोरामेन और ये चीज़ें पड़ी हुई हैं यहाँ तक ये प्रोट्रूड कर जाता है, हर्निएट हो जाता है, यहाँ से ये डैमेज हो जाता है। और फिर उसके बाद where it may press on the spinal nerve roots, the spinal nerve और the spinal cord. जहाँ पर निकलने के बाद ये स्पाइनल कॉर्ड को उसके साथ मुझे स्पाइनल नर्व्स को या किसी भी आस पास रिलेटेड स्ट्रक्चर जो उस वर्टिब्रा फोरामेन में पड़ा हुआ है उसको ये क्या कर सकता है, प्रोट्रूड कर सकता है, प्रेस कर सकता है। विद एडवांसिंग एज, अब जैसे जैसे उम्र बढ़ती चली जाती है, the nucleus pulposus become smaller and is replaced by fibrocartilage. ये जो न्यूक्लियस पल्पोसस है इसके अंदर भी जो हमारे पास है ना रीजन सारा फाइब्रोकार्टिलेज का बनना शुरू हो जाता है।
The collagen fibers of annulus degenerate और साथ ही साथ जो कोलेजन या फाइब्रोकार्टिलेजिनस जो फाइबर्स हैं हमारे पास किसके अंदर एनुलस में, वो भी डीजनरेशन की तरफ जाना शुरू हो जाती है, क्योंकि उसने भी एक हद तक वेट जो न्यूक्लियस का है उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब किया है जिस उसकी वजह से। As a result the annulus can not contain always contain the nucleus pulposus under stress जिसकी वजह से हर वक्त जब जैसे ही न्यूक्लियस पल्पोसस पे स्ट्रेस आएगा तो वो हर वक्त या हर कंडीशन में ये इस काबिल नहीं रहेगा कि वो न्यूक्लियस पल्पोसस को शॉक एब्जॉर्बर के तौर पे बचा सके उसके प्रेशर को। इन ओल्डर एज क्या मज़ीद ओल्ड एज में क्या हो जाता है, डिस्क साथ ये डिस्क साथ ही साथ पतली भी हो जाती है एंड लेस इलास्टिक, वो मैं शुरू से बता रही हूँ इसकी इलास्टिसिटी कम हो जाती है और इतनी ज़्यादा इलास्टिसिटी जेलेटिनस और फाइब्रो में डिफरेंस आ जाते हैं, डिफरेंस ख़त्म हो जाता है, या जेलेटिनस इतनी ज़्यादा लेस इलास्टिक या इतनी फाइब्रो कार्टिलेजिनस इसमें हो चुकी हुई होती है कि हमें डिस्टिंक्शन ही ख़त्म हो जाती है कि न्यूक्लियस फाइब्रोसिस कहाँ से शुरू हो रहा है और एनुलस फाइब्रोसिस कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, और जिसकी वजह से मज़ीद इसमें जो हमारी रिजाइलेंस है, हमारी इलास्टिसिटी है वर्टिब्रल कॉलम की वेट बेयरिंग एबिलिटी है, फ्लेक्सिबिलिटी है, वो सारी क्या है कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती हैं। उसके बाद हमारे पास कुछ मेजर मेजर लिगामेंट्स आ जाते हैं, एंटीरियर और पोस्टीरियर लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल में पता है जो सीधा हमारे पास लेंथ की डायरेक्शन में प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले आ जाता है एंटीरियर लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट। ये हमारे पास बॉडी के एंटीरियर, क्योंकि बॉडी एंटीरियर होती है और उसके भी एंटीरियर जो बड़ा है वो एंटीरियर लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट ये नज़र आ रहा है। फिर इसी तरीके से बॉडी के पोस्टीरियर हमारे पास पोस्टीरियर लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट पड़ा हुआ होता है। ये क्या करते हैं हमारे पास anterior posterior ligaments run as a continuous bands down the anterior and posterior surface of the vertebral column from the skull to the sacrum. Skull से लेकर सेक्रम तक के पूरे वर्टिब्रल कॉलम में इस तरीके से डायरेक्टली चल रहे होते हैं। The anterior ligament is wide, हमारे पास एंटीरियर लिगामेंट होता है वो काफ़ी थोड़ा चौड़ा होता है and strongly attach to the front and side of the vertebral bodies, मैंने ये बता दिया। और इंटरवर्टिब्रल डिस्क के साथ भी अगेन वहीं अटैच होगी क्योंकि वो भी इनके दरमियान में आ रही है। The posterior ligament is weak and narrow and attach to the posterior border of the disc. ये एंटीरियरली अटैच है, ये पोस्टीरियरली थोड़ी सी थिकन है, वाइडन है, ये बॉडी के साथ साथ वर्टिब्रल डिस्क के साथ भी अटैच है और ये भी अगेन वही वाली सारी बात है। अब आ गया joint between the vertebral arches. Arches में हमने कौन सा जॉइंट पढ़ा था जो हमारे पास था सुपीरियर और इंफीरियर आर्टिकुलर प्रोसेस इसके दरमियान, जिसको हमने साइनोवियल जॉइंट का नाम दिया था। The joint between two vertebral arches consist of synovial joint between the superior and inferior articular process of the adjacent vertebra. हमें पता है सुपीरियर और इंफीरियर जो दो अपोजिट आर्टिकुलर वर्टिब्रास पड़े होते हैं उनके आर्टिकुलर सरफेसेस के दरमियान ये बनता है और ये साइनोवियल जॉइंट होता है। इसमें भी मौजूद हमारे पास तीन बल्कि चार ही कहने चार मेजर लिगामेंट्स होते हैं, जिनमें सुप्रास्पाइनस लिगामेंट यहाँ मैं दिखाती हूँ, ये देखें ये हमारे पास क्या पड़ी हुई है स्पाइन, ठीक है। अब स्पाइन के बिल्कुल अगर हम कहना वैसे तो ये पोस्टीरियर है स्पाइन के हम पोस्टीरियर का देखें इस वाली तरह से उसका इंटीरियर जो है उसके बिल्कुल फ्रंट पे पड़ी हुई होती है सुप्रास्पाइनस लिगामेंट, ठीक है। नेक्स्ट उसके पास पड़ा हुआ होता है इंटरस्पाइनस लिगामेंट, दोनों स्पाइंस के दरमियान में जो जगह बनती है वो इंटरस्पाइनस लिगामेंट आ गया। फिर इंटर ट्रांसवर्स स्पाइनस, इधर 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 अच्छा ये अब नज़र नहीं आ रहा। देखो बाहर वाली साइड पे जो दोनों के दरमियान में आता है वो हमारे पास इंटरस्पाइनस होता है। जैसे मैं इस स्पाइन का नीचे वाला रीजन बिल्कुल मतलब ट्रांसवर्स सेक्शन में हम नीचे वाला रीजन देखेंगे तो वहाँ पे जो लिगामेंट आता है वो इंटर ट्रांसवर्स लिगामेंट बन जाता है। और अगेन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास जो है वो है लिगामेंट फ्लेवम, और ये काफ़ी थिक भी होता है, ठीक है। ये देखें ये लिगामेंट फ्लेवम पड़ा हुआ है जो क्या ऑलमोस्ट हमारे पेडिकल और स्पाइन वाले रीजन में आ जाता है, ठीक है। तो ये चार लिगामेंट्स हैं जो हमारे पास क्या है, जो हमारा आर्च के दरमियान जॉइंट्स बनते हैं उनको सपोर्ट कर रहे होते हैं, supraspinous, interspinous, inter inter transverse spinous और लिगामेंटम फ्लेवम। उसके बाद है यहाँ पे पढ़ लेते हैं, ये उन्होंने अगेन यहाँ लिखा हुआ है किस किस को कनेक्ट कर रहा है। In the cervical region the supraspinous interspinous ligament are greatly thickened to form the strong ligament nuchae है। ये उस जगह पर क्या है थोड़ा ज़्यादा थिकन हो जाते हैं, थोड़ा और ब्रॉडर हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम इसको नया नाम लिगामेंटम न्यूशाई देते हैं, ठीक है। और ये वहाँ पे अगेन सपोर्ट और वहाँ पे क्या प्रोवाइड कर रहे होते हैं, flexibility around the joints. Vertebral joint nerve supply देखा जाए तो यह हर जो हमारे पास वर्टिब्रा है वो उसके रेलिवेंट वहाँ से जो नर्व पास आउट कर रही होती है उसके थ्रू सप्लाई किया जाता है। और ये जितनी भी हमारे पास जॉइंट हैं वर्टिब्रल कॉलम के, उनके उनके अलावा जो एक्स्ट्रा दो हैं एटलांटो ऑक्सीपिटल एक्सियल हैं, वो हमने पिछले neuroanatomy में जो sorry head anatomy, head and neck anatomy उसमें पढ़ लिए थे, ठीक है। तो यहाँ पर उसकी कोई डिटेल की ज़रूरत नहीं है, बस आप इतना याद रखें कि हर जो वर्टिब्रा है उसको उसके ऊपर जो जॉइंट है उसको वही नर्व सप्लाई करेगी वहाँ पर जो सेगमेंट स्पाइनल कॉर्ड का चल रहा होगा। अब स्पाइनल कॉर्ड का उस लेवल पर कौन सा सेगमेंट है वो हम आगे स्पाइनल कॉर्ड पढ़ेंगे तो हमें समझ आ जाएगी। ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में अब हम पढ़ेंगे हमारा spinal cord. So stay tune, अल्लाह हाफिज़।